पलक फाउंडेशन के तत्वधान में दरोगा बहाली 2020 में उत्तीड चार्ट रवम चात्राओं के लिए सम्मान समारोह गूतपुर प्राचार वासुदेव प्रशात सहा के आवास पर पलक फाउंडेशन के सचे वेवम ग्राम पंचयाद असरगंज के मुखिया डॉक्टर रा केश कुमार ने कहा कि असरगंज पंचयाद के लिए यह गौरा वेवम सम्मान की बात है इस अवसर पर काफी सारे लोग उपस्थित रहे महीं आपको बता दे परिच्छा में सफलता प्राफ्ट करने और अधिक से अधिक चात्र वम चात्राएं प्रतियोगी परिच्छा मे भाग लेने को लेकर वाजुदेव प्रशाद साहा ने अपना वक्त वे रखा देखें हमारे समवादाता असरगन से राजेश चौधरी किया रिपोर्ट हो इतना फूरी नियाए में सके हैं और यतोने ज़दी बीच किया नाम बताय है य्जह लिंड़ राम किमारे तो इंडिया ऑनलाइन पर फेक्लास दें हैं वो बिगर बाता है डाय पहर है अदि जाusalem कोई किया जा सकता है आगे बच्चियों के लिए क्या मतलब रिन्या देंगे कि ओपर है किस तरह करें कैसे करें अच्छा मन लगाते पढ़िए और इतना भी हार्ट नहीं था अचान से निकल जाए लेकिन हो गया तो पहली वार एक्जाम दिया और पहली वार में ही निकल जाए वार में बिकान एँ बहुत मेरा चीजा के खाँ टेश्च सभी bütün क्या नाम हो अपका स्विर्षैकर आप महनत तो बहुत हुआ हुए और इसमाहनत की पीचे मेरे पती का भी हाथ है मेल इस पोस्ट के बहुती खे न d चेमेरे पीचर है और इस मैं इस पोस्ट को पा के बहुत खुश हुँ और आगे समाज के लिए महलाव के लिए बच्चो के लिए गरीवो के लिए काम करना च्छाती हूँ। उसे मोटिवेट करना चाते नहीं satellite काम करें और आगे चलके कोई का नाम रोशन करें, मैं इता है कि अपने को बिदाबें, क्या नाम है आपका? फुजक हमारी साथ साथ पुरे पंचायत की बहुत ही किसी की बात है, और अपनी बात है, कि इस बार 2020 के रिक्षा में हमारी समाज के तीन अभ्यर्तियों के अच्छन दरवा, जिसमें एक स्वातिक वारी है, एक जत्मरी, एक बना है, और तीनों अभ्यर्ति बहुत कम उम्र में ऐसा पर्चम को पाने का काम किया है, मैं इन तीनों के साथ साथ उनके परिवार को कोटी-कोटी थन्जवाद देता हूँ, जिनोंने समाज को समाद देता है, मैं तो